अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकद्दमा आपकी आधालत रजट शर्मा के साथ अधालत में आज मेरे महमान है एक ऐसे सुपरस्टार जिनके फिल्म ने पूरी दुनिया में धूम बचा दी है एक ऐसे सुपरस्टार जिन्होंने मुंबई की फिल्म निंडस्ती में नई जान फूर्टी है प्लीज वेलकम गदर के तारा सेंग सनी देवल आज के मारी जज़ हैं लाइफस्टाइल एडिटर फॉर इंडिया टेडे ग्रूप रुचिका महता और इससे पहले कि आपके अदालत में आज का मुकदमा शुरू करें इंजामात सवालात का सिल्सरा शुरू करें आज की ज़ज रुचिका महता की जाज़त चाहेंगे आज की कारवाई शुरू करने के लिए इजाज़त है आपकी अदालत में सुपरस्टार सनी दियोग अपना मुकदमा खुद लड़ेंगे सनी आपकी आँखों में आसू दिख रहे हैं इस तरह से लोग कुछ हो रहे हैं तो यकीन नहीं होता है कि मैं इसके लाइक हूँ या नहीं पिछले कई सालों से मैं काफी कुछ नहीं है कर रहा था काफी चीजों पीछे लगा हुआ था और जिस तरह से लोग ने मेरी गदर को प्यार दिया है जिस तरह से आके बाहर उन्होंने इसे सेलिबरेट किया है मैं जब मुझे पहले पदा चला जब मैं अपनी फिल्म की प्रमोशन कर रहा था और अलग अलग फोसिल्स के पास गया था और जिस तरह से लोगों ने मुझे प्यार दिया तब से मैं कुछ पिगढ़ना शुरू हो गया और मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि इतना प्यार है और जब एक से लगने वाली थी सोग मुझे पथा चल गया था कि गुदि तिकेट्स बहुत बगते हैं और चारो तरफ वो हो रहा है एक फैसिबल सो होने माला है तो पता नहीं एक दम से तबसरी मेरे अंदर एक इसे लग रहा है जयसे रभ मेरे अंदर है और मैं पता नहीं का अफ लोट हो लोगों के साथ बहुत जिस तरह से लोगों ने बिच्रे हिट होती है लेकिन यहाँ तो देख रहा है कि बाकी मेरी पिच्छर हिट रहा है कि लोग आके सेलेबरेट कर रहे है तो उचे नहीं लगता ऐसी फीलिंग कभी दुबार आएगी है किसी को ऐसी फीलिंग का अंदाजा भी होगा कि यह है क्या और क्यों है आप उमीद थी कि फिल्म इंतनी बड़ी हिट हो जाएगी देखी मुझे ऐसी उमीद तो नहीं थी कि क्योंकि जब पहले गदर लगी ती उस वक्त मुझे तब याद है कि लगी और हर मैं अबिसली मैं इंडस्री के खिलाफ नहीं हूं लेकिन इंडस्री जिए और इस तरह बैठी उस वक्त के बस चलती गई चलती गई और तब मुझे इतना बिकोज उस वक्त में डिजिटल वर्ल नहीं थी तो हमें इतना इहसास पता नहीं चल रहा था कहां क्या हो रहा है और तब हम फिल्म के प्रमोशन भी नहीं कर जाते तो हम आते थे लोगों को पसंद आई गया हम फिर से बनाने जाएंगे पता चले हमने लोगों को जो पसंद आई ती फिर उससे वो बोलेंगे क्या कर दिया आप लोगों को नहीं करनी चाहिए तो इसलिए से डिले करते गए और कोबड का वक था जब उनन मुझे आइडिया सुना है तो आइ इसके इज़त रखेगी और इस पिक्टर ने उसके पार्टू ने इसकी इज़त रखी तो आईए शुरू करते हैं आज को मुकदमा आपके अदालत में पहला इल्जाम सुपरस्टार सनी दियोल पर इल्जाम है कि इन्हें अहंकार हो गया है सनी ये बात सही है कि ये फिल्म सिनेमा घरों में इतनी हिट हुई गदर ने गदर मचा दिया और लोग कहते हैं जब से ये फिल्म हिट हुई आपको कुछ और नजरी नहीं आता ना जबान ना सुल्तान ना पठान ना भाईजान सिर्फ तारा सिंग महान अपारा सिंग इन लोगों ने तारा सिंग को जैसे उठाया है ये सब इजनता की है और वो character ऐसा बन गया कि लोगों के दिलों में बैठा हुआ तो जहां जाओ तो तारा सिंग ही तारा सिंग है और बहुत अच्छा लगता है और पाकिस्तां में लोग कहते हैं ये कौन सा तारा सिंग है बिना पासपोर्ट के आ गया पिछली बार आया तो इसने बंबा उठाया इस बार खंबा उखाड़ दिया देखे ये बाते चलती रहते हैं सोशल मीडिया पर और इस अब जगा पर लेकिन मैं जब भी इंग्लेंड जाता हूं या भी दुबई था और बागा बॉर्डर में भी था जब इस वक्त तो बहां के पाकिस्तानी जो लोग थे उस तरफ और हम यहां थे तो वहां से मैं दे रयार दिया तो ये नहीं है कि वहां वहां हमें प्यार नहीं करते हैं कि हमें करा दोफ और हमें किला कार रह जो सब के लिए हां फिर फिल्म बन जाती हैं जिसमें हमें ऑविसली की एलेक्टर्स प्ले करने पड़ते हैं और हमेशा एक व morale होता है पर हम किसी आ Kenny एक खिलाफ उस तरह नहीं जाते, और तारा सिंग्थ इस तरह озможноas करक्र पारखेम का पाकिस्तार में भी जाके। बसने को राजी है नो मुसे ये जहामर्जी उसके परिवार को सो仔ो कौना को बशया कि बिसे यह लोगों के कमेंट्स है मैं तो कुछ कर नहीं सकता मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया और किस ने लिखा कि पाकिस्तान का हथोड़ा लेके पाकिस्तान सारी फॉज को डरा दिया अपने बेटे को लेने आया था और तारा सिंग जब आता है अपने परिवार के लिए तो फिर उसको रोक नहीं सकता तारा सिंग फिर उसकोई नहीं रोक सकता एक सीन सब ने देखा कि टैंक पर चड़े हुए हैं और पाकिस्तानी टैंक को उस पर कूथते हैं उसके अंदर हद गोले डालके वापस अपने टैंक पर आ जाते हैं तारा सिंग हमारा जैसे मावल कामिक्स है न वहां उनके जो हीरोज होते हैं हमारा तारा सिंग वो है बलकि हमारा तारा सिंग उन सब सुपर हीरो से तकड़ा है क्योंकि वो अपने परिवार के साथ है उसकी कमजोरी उसकी जो परिवार है वो ही उसकी ताकत है जब वो फर्शता है तो उसके पास रब आ जाना है जब रब आ जाता है तो रब के सामने कौन टिक सकता है? आप बताईए कोई निटिक सकता है शन्नी ये बात सही है कि ये फिल्म करने में बहुत महनत लगी क्योंकि सारे जो सीन्स थे वो रियल ट्राइम थे उसमें ग्राफिक्स का इफेक्ट का इस्तेमाल नहीं किया था? हम अकसर मैने जितनी मीजो भी मैं फिर्मे करता हूँ ज्यादा हम लोग स्पेशल इफेक्स इतना ज्यादा नहीं इस्तेमाल करते हैं कहीं कहीं होता है जहां उनको इस्तेमाल करना होता पर हर चीज़ हम लोग ओन लोकेशन करते हैं, ना सेट के पर करते हैं, भी गो टू अच्छल लोकेशन भागा के शुटिंग करते हैं, और इसलिए हम आसम और जो जिस तरह की तकलीफे आती हैं, और खासर आज कल के दौर में तो क्या हो गया कि सब के पास कैमरा है, तो हम जहा के उपर होगा, और वो चीज़ें और चारो तरफ घूम रही हैं, तो इस तरह की चीज़ें थी, जिसे हम रोक नहीं पा रहे थे, और डेफिनेटली हमारे जो सीकुंसे थे, कहीं हेल्फ प्रॉब्लम जाती थी, फिर कुछ चीज़ें होती थी, कहीं कुछ और प्रॉब्लम जो टेंक उड़ाए, गाड़ियां उड़ाई, ये धमा के किये, ये सब रियल थे, ये रियल थे, ये सब रियल थे, और मैंने सुना कि जो बेटे को बचाने जाते हैं, तब बहुत धूल, बहुत मिट्टी उड़ रही है, लेकिन उस समय आपकी आँखों में प्रॉब्लम ये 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 बट गंदी प्रॉब्लम है, घर से मुझे बट पढ़ते हैं, बोलते हैं, तेरे ये ध्यान रख, और मैं ऐसे नहीं कई बार मेर साथ हुआ है, मैं अपना ध्यान नहीं देता, बिकॉस मैं उस चीज में उलग जाता हूं, और पता नहीं क्यों आदमी सोचता है कि कोई फरक नहीं पहुगा, लग पढ़ता है, धूल बूल थी, आँखों में पान जा रहा था, तो बार बार में ड्रॉप्स जालता रहता था तक कि कहीं पुछ लेने के देने ना हो जाएं, बट सब सही था, सब सही रहा, जिस बच्चे को आप बचाने के लिए जाते हैं, यह वही बच्चा है जो बाइस साल पहले ही गदर में था, जी हां, वही बच्चा है, और फिल्म के डिरेक्टर ने मुझे बताया कि उस बच्चे को जो उनका बेटा है, आपने ऐसे अडॉप्ट कर लिया जैसे वाकए में आपका बेटा है, ने खेरू, खेरू ऐसे तो नह से उस तरह से ही, मैं अक्सर अपने आपको उस तरह से ही बना लेता हूँ, जैसे चारेक्टर होता है, तो बेटा तो बेटा है, तो वो फिलिंग सही आनी बहुत जरूरी है, और बच्चे के साथ भी मुझे को बार बर बोलता रहता था, कि उसी तरह से सोचो कि जैसे हमारी बेटे की है, तो क्या यह सब चीजें फिर देन स्क्रीन के ओपर सही आ जाती है, और एक्स्प्रेशन सही आ जाती है, और मुझे मालू है, जब पहली गदर थी, उसमें भी मिरसा था, और हम ट्रेन के बुग्गी उसके ओपर से जम मारती हो जा रहे थी, तो उसने मुझे प अपनी किये है, डबल नहीं रखा, डबल नहीं, डबल मेरको नहीं लगता है कहीं एक अधी जगा कहीं होगा जब मैं शायद माना हूँ, लेकिन सब चीजें मैं खुद ही करता हूँ, विकॉस उसमें क्या बॉडी लैंग्विज आती है, और खुद का एक्स्प्रेशन जो ह आता है, वो सही आता है, और नहीं तो फिर वो हर जीज कट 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 करके हो जाती है, यह आजचा ज़्यादा अधर बड़े अक्टर्स जितने हैं, वो एफेक्ट के साथ काम करते हैं, स्टेज पर पूरा शूट होता है और बाद में उसके अंदर एफेक्ट लगा दिया जात हां, कुई ऐसी चीज होगी जहां मुझे मुझे मालु है, मैं नहीं कर सकता है तो अधिसली मैं उसका सहरा नूँगा पर अकसर हम जो करते हैं, मुझे लगता है, मैं कर सकता हूँ तो मैं करता जाता हूँ तो आपको शूख है, खटर उठाने का? नहीं शुक तो नहीं है बभी बगुज़ हमेशा हर चीज को पॉर्स की तरह ही ले लेता हूँ के चलो मज़ा आता है करते है तो इस फिल्म में अमीशा पटेल ने जो जगड़े की वो भी आपने पॉर्स की तरह है अब मैं फिल्म उन चीजों में से दूर हो जाता हूँ जहां मुझे पता है कि ये बात कुछ और हो ना हो जाए तो बैमारी निकर जाता हूँ शूटिंग के दौरा उन उनके काफी नोग जोंक होती थे डारेक्टर के साथ कैस वो मैं उस वक उदर नहीं होता था जह होती भी थी तो उनके आपस में थी जो भी थी पट पट हां कितनी तफ़ नोग जो खो जाती है नहीं होनी चाहिए पर मैं तो पेशा कहता हूं किती दफ़ा आर्गुमेंट्स भी होती है तो आर्गुमेंट्स आदमे को भी एक अकल मिलती है कि जब वो बोलता है कुछ किसी को सामने से सुनता है कि उसने कितना गलत बोला कितना सही बोला और उसे रेलाइस भी हो जाता है पर होना नहीं मेरा क्या अटिट्यूट होगा अभी गदर आ गई है अब तो मुझे लगता है रब में सुन ली अभी अभी आपकी गदर टू रिलीज हुई है और वॉक्स ऑफिस पे उसने काफी दहमाल मचाया है तो आप इसकी सक्सेस देखे इन फ्यूचर कभी गदर थ्री लानी की सौचिंगे देखे गदर टू लाने के लिए मैं डर रहा था गदर थ्री के लिए मैं तयार हूँ मैं समया कि आपको आपकल ओफर मिल रहे है कि बॉर्डर टू, अर्जून टू, घायल टू, सब के टू बनाने अर्जून टू नार्ट टू लोगो के दिलों में ऐसे बसे हूए है कि उचाते है उसका एक्स्टेंशन देखे है और वही देखना चाहरा है ना तो बॉर्डर टू की जो बात कर रहे है एक वक्ता जब में करना चाह रहे थे लेकिन उसका फिर हुई नहीं अब वही सब पिक्चिर चली है तो हर आदमी में जोश आ गया के नहीं हम बनाएंगे तो लगता है कहीना तो कहीं हो जाके बनेगी मैं थोना कि जोश तोड़ा सनी देवल का आगया है अब आप कहरें कि एक फिल्म के पचास करोड लूँगा देखें पैसे क्या लेने हैं नहीं लेने हैं वो तो प्रडूसर वही देगा जितना उसे पता वो बना सकता है और अक्टर भी उता ही लेगा जितना उसे पता है कि जब फिल्म करोड कमाएगी तो पचास करोड तो बनते हैं तो तो जो से लगेगा कि मेरी मुझेतना दे सकते हैं जो भी दे सकते हैं तो मैं उसी में रहूंगा मैं यह नहीं कहूंगा कि नहीं करूंगा जेतना नहीं मिला इस तरह से कि तो मैंनी कुछ काम करता है इस तरह से हिंदोस्तान, हिंदोस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा सनी एक ब्रेक के लिखते हैं और ब्रेक के बाद आपके अदालत में सनी देवल पर जामा और तो सवालात का एक और तो वेल्कम बैक आपके अदालत में आज हमारी मेंबान है सुपर्चास सनी देवल आपके अदालत में अगला जामा आपकी अदालत में सुपरस्टार सनी डियोल पर इल्जाम है कि इन्हें बहुत गुस्सा आता है सनी आपके जितने डालोग होते हैं फिल्मों में उखाड दूंगा फाड दूंगा घर में घुसके मारूंगा कलेजा खीच लूंगा पेताप से लेकर गधर तक हमेशा इतना गुस्सा है मुझे जो कायरकेट्स मिल दें जो मैं धिलमे की हैं जो मैं अडिया कुछी ऊटा हुआदे ने मिन हमेशार एक नॉर्मल सा अदमी होता है परिवार वाला होता है या भाई होता है या बेटा होता है कभी कोई कुछ केहा तो रो преступления तो जो कोई कहेंगा मैं तुमसे प्यार करती हूँ और कल से मैं तुम्हारे साथ नहीं तो जो आदमी तना पागल प्रेमी हो उसमें गुसा नहीं आएगो तो क्या आएगा और वैसे ही कोई भेहन को छेड़ दे तो भाई क्या करेगा भाई में उसका खून खौल उठेगा वो आदमी का हाथ और खाड़ देगा अशाना मेरे मेरे केरेक्टर्स वहते हूं तो ने अकसर आप पॉर्ट्रेट थो से केरेक्टर तो सम्हाव वही जंता को प्यारे भी लगे है और फिल्में भी लोगों के दिलों में बसी हुई है तो गर गई थे वहाँ पर मैं यह जो बोले सोने या कि पी शुटिंग कर रहा था और वाज पुलीस हबलदार होता हूं और वहाँ जाता हूं तो वहाँ पर काफी ठेर सारे तकड़े तकड़े लोग थे पहलवान बॉड़ी बॉल्ड़ जैसे थे तो मुझे यह डालग बोलना था नो इफ न गला गया हुआ है नहीं तो मैं जुरूर अची तरह से दिखाता है बिकाज उस वक्त जो है ना बिकाज वह बात सरदार दी है नो इफ नो बट सिर्फ जट तो गल अपने अपी अंदर से आजाती है जब करें कि हम पंजाबी हम सरदार हम हम जो हैं हमारे अंदर जो हैं इसलिए सनी जब आपको डांस भी करना होता है तो ऐसा लगता है अब धरती हिल रही है जब से मेरे बेटे की शादी है तब से मैं कुछळा नहीं चाउप रहता हूँ जॆँ जाता हूँ जाहना उलिए नाच पढ़ता हूँ तो उसके बार मेरे को लगता है अभी में अभी मैं शर्माता नहीं नाचने से पहले थोड़ा सा गभचा जाता है कि जब जीत का गाना शूट हो रहा था तब काफी डरे हुए थे आपने सब को सेट से हटा दिया था हाँ उस वक्त मैंने तेह किया थे मैं नाचूंगा पर में को क्यों जो आता था वैसे मैंने किया और वो नाची ऐसे था जिसके हम कहते थे कि आइंट किली है पतेहीं कि इपदें क्या मोलत है धार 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 और डार यह रेक्यर था वह प Character था वह विचा nest April मैंने वैसे ही किया उन गाना बहुत प्यारा था लोगों को पसंद आया उसके बाद वो लोगों ने उसे इंजॉई भी किया और लाइक भी किया राइट यारा हो यारा यह देखके सभी लगता है अब तो अपने डांस करना सीख लिया है अची तरह से वहां मैं कहना हूं पता नहीं अभी मैं बुले जब करना है तो करना ही करना लगता है अगली फिल्म शाद में कोई मुजिकल करूं क्योंकि धरम जी के बारे में भी लोग यह कहते थे कि वो डांस नहीं कर सकते लेकिन जब उतरते थे तो फिर स्टेज प्याग लगा देते थे पापा का अपना ही एक स्टाइल है अपना ही एक अधा है और फिर उसमें पूरे चले जाते हैं जो पूरी जंता हुने उस वह व 30% of the people are not dancers so they identify more with us बाकी लोग तो डांस करी लेते हैं बाकी जोग तो डांस करी लेते हैं बाकी जोग तो डांस करी लेते हैं बाकी जोग नियात नहीं परा चला हाथ तेहलाओ मारो हम बात कर रहे थे शुरू में आपके गुस्षी के आपने डांस करके उसको थोड़ा सा डा पर दी थी गुस्षे में वही मैं कहता हूं ना कि मेरा गुस्षा बहुत खतरना गया इसलिए मैं कितनी बार कोशिश करता हूं कि मैं ऐसी सिट्वेशन में ना फसूं जहां मैं आपने आपको काबू ना रख पाऊं और में साथ कितनी दफ़ा ऐसे किसे भी हुए हैं बट स अच्छी बात नहीं है और फिल्म में तो हुए ही था और पता नहीं मैं वही कहना ना हमारे जीन्स जेनेटिकली हमारे अंदर कुछ ऐसी चीज है जब कुछी हो जाती है तो उस वक काबू में आना बहुत मुश्किल हो जाता है तो असलिए जिन्दी की में मारा आपने किसी थी मैं गाइंग्स वायंग्स होंती धिया जगुड़े हो जाती थे थे कोई किसी पर स्टेय 大 Gmmiller ये जजातीए तो देक्षी ओर मेरी तरो उस पर जाती थे जाती पर ये होते में पर ये हो जाते है और ये होते हैं तो आओ ड़ीक पर अगलने को येड़े जैसे धी या सामने वाले को नहीं आई लेकिन आपको जानते हैं सनी वो यह कहते हैं कि आपको सिक्स पैक एब्स वगरा तो नहीं दिखाते हैं लेकिन स्ट्रॉंग बहुत हैं सनी देखें बात 6 अपस और ये बॉडिबिल्ण में उस बात वो नहीं होती कि उसमें आपके पास ताकत है मैं हमेशाग आई आदमी की सचाई की होती है और हम लोग जो यह एकसराइस कर रहे हैं बॉडिबिल्डिंग करें तास टू की पासेल फिट लेकिन आज़ के जमाने में ल कर लें के चीजों को एक दम उलेकर चलें, बिकास हर चीज का फैशन हो चुक है आज कर, जिसे देखो तो बोलेंगे आज ऐसा खाना कोई बोलेगा नहीं, यह एक्सरसाइज करो तो ऐसा हो जाएगा, और हम लोग लगता है कि हम वो करके तो हम बहुत वो हो जाएंगे, लेकिन यह डामजिए असल्व उसके लावा आप लोगो ने कोई मिस्टर यूनिवर्स तो नहीं बनना है, तो वाई गो थूरू अल्ट प्रोसेश, तो आप क्या खाते हैं पराठे के उपर मक्षन डालके, मैं मक्षन पराठे सब कुछ खाता हूं मैंने कभी डाइटिंग नहीं की, तो यह नहीं था कि यह खाना है वो नहीं खाना, आजकल मैं देखते हूं बच्चे लोग, नहीं नहीं, I can't eat this and I can't eat that, तो मैं मुझा भई क्यूं भई आपकी उमर है, your metabolism is so fast, आप तो ऐसी you burn calories like that, तो क्यूं घबराते हूं आप लोगा। आज के जमाने के एक और चीज मैंने सुना आपको परेशान करती है, यह सोशल मीडिया जिस तरह की बातें लिकी जाती हैं, आपको बड़ा गुस्सा आता है, शुरू में मैं बहुत बुरा लगता था, बिकास मुझे मैं हमेशा कहता था कि जो आदमी, यह जब से हमारा सोशल मीडिया आया है, यह सब चीज आई है, तो यह बेसिकली जितने हमारे विले लोग थे ना, उनके हाथ में एक टूल आगया जहां उनका चहरा तो दिखता है, किसने जो भी करना डाल देता है, जिसने जो करना कुछ भी कह देता है, और वो यह नहीं देखता कि आगे जिसके बारे में जिसे भी वो कर रहा है उसे दुख पहुंच रहा है, वो अपना मजा लेके बस बैठ जाता है, एक किसना मुझे किसने बताया कि वैसे तो आप प्राइवेट परसन है, आपके घर के अंदर क्या होता है, घर कैसा दिखता है, यह किसी को नहीं पता था, लेकिन बेटी की शादी हुई, रिष्टेदार आके महां ठहरे, तो सारे वीडियो जागे सोशल मीडिया पर. मैं शुरू में तो बहुत अपसेट हुआ, मैंने एक दो को देखा मेरे रिष्टेदार के महां बहुत गुस्से ग उआ होँ, मैं थान। शरम नहीं आँ इंदा कर रही हुआ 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 हुआ। तो एक दो को मैंने डानटा, दो तिन को डानटा, फिर बात भी जब फंक्शन हो रहे थे तो देखा हैं यहां से वीडियो निकल रहा हैं वहां से निकल रहा हैं तो फिर एंड अफ दुड़ जो जो हो रहे हैं बट आपके हाथ में कुछ नहीं है यू कैंड अब अदमी से यह कहता हूं कि दूसरे की प्राइवसी का ध्यान सब चीजे होती हैं लेकिन वूस सोस्ते हम हाग है हर आदमे का कौई भी कुछ भी कह सकता है कुछ भी कर सकता है सब यह जबी सच है कि बच्पन सही पढ़ने लिखने में आपको काफी परशानी होती थी जिसा आता था पधार्वी तो मैं कह सकता हूं बर उस वक्त नहीं पत और पढ़ना लिखना अभी भी मैं कितनी भर बहुत गलतियां कर लेता हूं बिकॉस शब्द को मैं कुछ और ढंग से देखता हूं और लिखने में में चीजे गलतो होती है तो अविसी जब उस वक तो जमाना वैसा था किसी को कुछ पता ही नहीं दें बेटा डफर है उन्हों पढ़ाई नहीं आदी था पढ़ पेंदे से का रहां नहीं किता बट सम्हाओ जब स्कूल में था जब ठीक नहीं था तो कुछ टीचर्स ने मेरा मेरा IQ टेस्किया और मा IQ वेरी हाई तो इसी की वाज़ा से शायद मेरी आवस एबल टू मैं चीजे समझ लेता हूं और मैं थर्टीफाइफ परसंट तक पास हो जाया करता था कि बड़ी बात आपने बाताई आप डिस्लेक्सिय से सफर कर रहे थे और जिन भी लोगों को इस तरह की तकलीफ है वो समझ सकते है कि इसके बाद भी सक्सेस मिल सकती है कि अ बàiतलश मेरा तो यह कहाराअ जिस आजमी में जो भी शॉडफॉॉल होती है वहाद मी और तखड़ होताः है वहाए्ट वह बट्रू स्कोल में बच्च्य लुग तंग करते हैं यह भार लुक तंग करते हैं तो यह आदमी की पिसनेलिटी स्टॉंग नहीं तो लुब पीछे रह जाता है अमेर खान के फिल्म ते तारे जमी पर उसमें बहुत अच्छा सा हाइलाइट किया साइस बहुत अच्छा किया था I think it is very important that we all understand and थोड़ा समझे अपा सारी अगलानू के बच्चे नो अची तरह गौर्णाल देखिए अच्छा के दिनों में लिखने पढ़ने के साथ साथ आपको बोलने भी प्रॉब्लम होती है डरते थे माइक देखकर हाँ जी मैं तभी बिकॉस अब तो मैं थोड़ा जादा बोल लेता हूं उस वक माइक आजाता तो समझ में ने आता तो मैं बोलू क्या हम और मुष्किल होती थी और इसी वज़ासे कितीन बार कहीं में जाता नहीं था तो लोक सोचेते मैं अरगएंट हूं यहां पता नी क्या समझता पर किसी को क्यावथा हूं मैं मैं से हो नहीं पा रहा हैं DAN तो, Saniem बोलने में दिक्कत थी, पढ़ने में दिक्कत थी, ससके बाद भी इतने बड़े स्टार बने बने. रब्री महर है, ते रचा डें हडार. I mean, ये सब चीजें होती हैं, लेकिन, मेने कभी कोई भी चीज से मेने हार नहीं मानिए, कभी हार नहीं मानिए. नहीं आता तो मैं उसके पीछे लग जाता था हाँ पढ़ाई में नहीं कर पा रहा था विकास तक टेकनिकल प्रॉब्लम बट गहीं भी कोई मुश्किल आय तो मैं उसका सामना करता हूँ उसे मुश्किल नहीं समझता मुश्किल समझ के आदमी गिवाप करके वहाँ बैठ जाता है मैं क्या करूँ हूँ मैं तो बिचारा हूँ मैं उससे मुझे अच्छा नहीं लगता जब कोई बिचारा-बिचारा की बात होती है तो मैं हमेशा हर बच्चों को भी कहता हूँ तो गो फॉर एट, करते रहो इस इस हाँ वी बेसिकली स्ट ग्रोइग आप और अगे अगे बढ़ सकते हैं पर निया सणी बहुत अच्छा मैसेज है उन लों के लिए जिनको कुछ कमी है लेकिन उनके अंदर ये विश्वास आ सकता है आपको देखे कि हम भी कुछ बन सकते हैं मैंने कभी कोई स्क्रिप्ट नी पड़ी क्योंकि पढ़ नी सकता ना मैंने कोई डालोग लिया है मैं तो उनको समझता हूँ फिर आगे करता हूँ आपको जब डियरेक्टर स्क्रिप्ट देते हैं तो आप उसको पढ़ नी सकते हैं नहीं पढ़ता ही नहीं हुँ मैं अक्सर हमेशा बात मैं मुझे बात कहनी है मुझे बता दो लेट मी में मेक माउन टॉक और मैं फिर मैं अपने हिसाब से उसे बोल दूँगा तो इतने बड़े बड़े डायलोग जो हम सुनते हैं आपके जो डेलिवर करते हैं आप यह स्क्रिप्ट नहीं पढ़ते हैं यह सरफ मेमरी से आप हम उसको मिन्स ओविसी उसको लेता हूं फिर बात में पढ़ता हूं भी हूं विकोज अभी मैं सुन लिया तो मुझे पता है क कि अपने पर जाएं तो पूल नहीं तो बोलने नहीं है वह उसे हमने अपने अपना फॉट लेके उसे आगे प्रिजेंट करना अब्लिक मिसे और पूछें जैसा कि आपका करदार हल फिल्म में बिलकुल घुसे वाला मादार वाला दिखाया जाता है तो क्या वह घुसे वा मैं शरारती था और उस उमर में मैं तो महमेशा कहता हूँ बच्चों को बच्चे बनके जिन्देगी निकालनी चाहिए बिकाज वो उमर वापस नहीं आने वाली हम उन्हे और पापा तो काफी बिजी वा करते थे लेकिन एक ऐसे इंसिडेंस वा था जब घर पे थे और मुझ दूर घर तो हम लोग मेरे साथ और दोस्त होता था तो मुझा आथा था किसी के काहरे शिशे तोड़ने में तो एक दफा ऐसे ही हुआ तो पता चले पापा आगे तो मैं सोचा पापा आगे और हमेशा फादर से पता नहीं तो हमेशे डरता हूँ शाएद उनको ये बात तो तो हमेशा और रहता है तो मैं नीचे दोड़ा तड़ा उनके दोड़ता हूँ कहां जा रहा है तो उनको बुलाया शाइद उनको कहीं और गुसा होगा कुछ बात हुई होगी एक थपड़ मारा तो मेरे फेस पे तीन उंग्ने चपी दी से क्योंकि हाथ इतना पापा का ब्रेक के बाद आपके अदालत में सनीजल पर जामात और सवालात का एक और तीस बार तो शारुक ने भी तारीफ किये करन जोहर ने भी तारीफ किये आपके तो यह वेल्कम बैक आपके अदालत में आज हमारे महमान है सुपरस्टार सनी देवल आपके अदालत में अगला आपकी अदालत में सुपरस्टार सनी देवल पर आरोप है कि यह अहसान फरामोश हैं सनीफ फिल्म इंडस्टी वाले कहते हैं कि इस फिल्म इंडस्टी ने आपको इतना दिया इतना बड़ा स्टार बनाएं आप मुंबई की फिल्म इंडस्टी के वज़े से लेकिन आप कहते हैं कि इंडस्टी डिनोट बिलीव इन मी आप कहते हैं कि मुझे फेर ट्रीटमेंट नहीं मिला ये शरी राइड बट क्या हो जाता है कि जो महौल है वहां पर मैं तु हमेशा कहता हूं पापा की जो केपीविलेटी है और जो पापा ने डिलिवर किया है पूरी industry में शुरू से लेके अब तक वो capability मैंने दूसरे लोगों में नहीं देखी लेकिन कभी मैंने देखा नहीं कि उस तरह से एप्रिशीट किया जाएं तो उस उस वज़ा से मैं इस तरह से कहता हूं और दूसरी बात यह है कि हम हमेशा कभी जै कुछ अच्छा भी करें तो हमारे मैं पास सामने से कोई studio यह कोई दूसरे बड़े बड़े producer और डिरेक्टर साथ जल्दी में साथ इतने जल्दी जुड़े नहीं हैं अक्सर मैंने जब भी काम किया है तो mostly हमेशा newcomers के साथ ही काम किया है और मैं enjoy भी वही किया है because उनके अंदर जो जो जोश और उनके अंदर जो एक प्रूफ करने की एक अंदर होती थी तो उसके साथ मेरा भी तालमेल बन जाता था और इसलिए जतने भी फिल्में चैसे घायल थी उसमें भी निया डिरेक्टर था और धेर सारी फिल्में थी सब में मेरे ने ने यंग लड़के थे जो इनके साथ किया शुरुगाद और वहाँ पर हम लगे हुए थे कुछ अपनी ही एक अलग धरांका सिनमा लेकर जो अविसलि उस वक लोगों के यंग्स्टर्स के साथ वो रिलेट जादा करता था लेकिन डेफिनिटी उसके बात फिल्म मैंने कभी भी कोई बड़े स्टूडियो या कोई बड़े फैमिली स से हैं जहां जो जिन जिनके जो धेर सारी फिल्में बनाते थे उनके साथ कभी में को अपरचुनिटीज नहीं मिली और लेकिन अभी जब गदर रिलीज हुई है तो बहुत लोगों ने तारीफ किया उन्होंने फिल्म का पोस्टर ट्वीट किया और लिखा कि ठाई किलो का ह प्लेशन है और अबूसली में अभी सेनियर तो जब मैं था यूज कम ने से तारीज एटा था लेकिन जब अग्राइट रहा है और वो हमेशा वो बॉंड रहा है पापा के साथ इसका बहुत अच्छा बॉंड रहा है और अबूसली यह नहीं है कि समेरी कॉलीग्स और रही बाँन विटेवरिवड पर मैं कुछ मुझे लगता है कि जो भी हमें ज़े पसंद तो पसंद करिये नहीं करते तो ना करिये इस बार तो शारुक ने भी तारीफ किये जब शारुक लेक हमेंचान। पसंद एक जब ख़िए रह वहाता मैं कि अधेशनां और अईबजने होता है जब परनेशना मैं के जब अचिए वहाता है जानि आद ब्हूल भूल भी जाता है और और समझ में भी आजाता है कि अशारुक लुग चाहिए ता बच्पन ना था तो डेफिनिल्लि उसके बाद मैं आशारु कई भार मिले आ हैं, ऐसे ही मिले हैं, बात्चीत कई हुई हैं, कि ही चीज़ों के बारे में, कोई फिल्मों के बारे में भी आप लोगी थी तो पूरी फैमली के सथ मेरी फिल्म देख रहता है, नी कॉल में आप, तो वो वो सब ची कि आप गता हो गा क्याओं कि आप industry बालों की तरह नहीं है अप भी सब के साथ गुलते मिलते नहीं हैं आप भी party नहीं जाते हैं शाईद यह होगा because obviously मैं देखे मैं पार्टी पे जान यह नहीं मैं कहता के there's anything wrong with it पर वहां दारूपी नी बढ़ती है, यह सब कुछ करना पड़ता है, मैं हूँ नहीं है, मैं अरली राइजर है, मैं रात को जल्दी सोने वाला मुझसे हूँ तो और मैं जब जब जाय करता था, और जिसको चड़ जाती थी, तो पकड़ लेता था अपर वह ऐसी बात, लूप लग जाता था, फिर वही बोलते रहते थे, तो एक नहीं पकड़ा, दूसरें पकड़ा, तीसरें पकड़ा, इसके बाद मेर को भी चड़ जाती है, तो लूप के साथ आजमी वैसे ही हो जाता है, फिर गुंच सा लगता है, आप किसी की साथ कुछ सेंसिबल बात ही नहीं कर सकते, बढ़ आप किसी को रिस्पेक्ट देता, तो उसका रिस्पेक्ट का मतलब समझना चाहिए, और कुछ नहीं, जब पाजी का तो उसको पाजी समझिये, ऐसे मत पाजी मुझ नहीं समझते? खेर, आप लिए पाजी नहीं लगता है, यह है, हम, हम, यह दुनिया हमारी ऐसी हो गई है, जहां पर हम लोग ऑपरिचुनिटीज देखते हैं, कैसे क्या करना, आगे बढ़ने की रास्ते ढूड़ते हैं, अच्छे बढ़ने के लिए भी अच्छाई के लिए हम कुछ भी क करते हैं, और फिर से बोलेंगे, मैं किसी की बुराई कर रहा है, मैं बुराई नहीं कर रहा है, यह दुनिया है वैसी, और इसमें सही हैं गलत क्या है, उसका कहने का मुझे कोई हक नहीं है, मैं वैसी ही रहूँगा जैसे मैं हूँ, और बाकी लोग वैसी ही रहेंगे जैसे मैं धर्म जी का एक इंटर्व्यू पढ़ रहा था, वो कह रहे थे, बहुत कोशिश की, मैंने सन्य को सिखाने की, और उन्होंने जिक्र किया, वो गाना मौसम यू बरसता है, डर क्यों मुझको लगता है, बोले मैं उसको कह रहा था कि अमरिता सिंग को जप्पी पा ले. यहाँ, लेकिन सनी सो हुआ नहीं है, ऐसी बात नहीं है, कि नहीं हुआ नहीं हुआ, ऐसी बात तो कुछ नहीं है, आप, मैं बहुत, I'm basic लिए shy guy, शर्मा था बहुता, बच्पन में बहुत ही हथ से जादा शर्माता था, लेकिन, लेकिन, वागिन मैं कहता हूं, वहार आदमी है दो भी आप जप़ी पा लेते हैं नहीं मैं बगैर मतलब कि जप़ी डालना भी थी बात नहीं है मैं काफी बदल चुका हूं और दुनिया के साथ बदलता ही रहा हूं और फिर भी देखिए ना उमर 65 की है तो बदलना अभी नहीं बदलू हो तो कब बदलू है लेकिन आज भी बहुत सारे डिरेक्टर्स ये कहते हैं कि सनी देवल के साथ काम करना मुश्किल है क्योंकि वो अपनी टम्स में काम करता है तो कुछ नहीं है कुछ रह्यां सोगरिय। drilling करता हूं में अच्छा सब लगी है तो हम अच्छी तरह से काव करने वे तो इसमें जितना हर आदमी सचाई से उसके उसको उसमें काम करें इतना अच्छा है दो तीन एग्जामपल आपको देता हूं मैं जेपी दत्ता के साथ बॉर्डर किया आपने उसके बाद उन्होंने दूसरा प्रोजेक्ट शुरू किया लेकिन शेल्फ कर दिया नहीं वो शेल्फ नहीं इंडस्ट्री का वही नहीं है जा नहीं चलता तो फिर आदमी के पस गच्छ नहीं है फिर पिक्चर बनाने के और अब जब यह पिक्चर चल गी है हर आदमी कह रहा है कि मैं यह बनाऊंगा वो बनाऊंगा बट दुनिया ऐसी चलती रही जितनी फिल्म में आपकी हिट कि जो बनते-बनते रह गई नहीं ऐसे तो नहीं है कि बनते-बनते रह गई सब बन गई लेकिन मैं आपको कुछ नाम बताता हूं सनी जरूर शीशा चुनौती इंडियन बजरंग इश्क महबत अफ़तार धूल यह सारी फिल्में मेंशिन की जाती हैं कि नहीं नहीं शीशा यह पास्ट होए तो वो आगे बननी पाई और फिर और कुंसे नाम ले रहे थे आप और मैंने नाम लिए इस्ट महबबत यह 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 तो मुझे पतार अफ़तार इंडियन इंडियन थो मैं खुद ही बना रहा था उसका हम लोगने मूरत भी किया था उसमें आश आश यह जी करके फिरूब बनी नहीं थी तो बजट तो आपको गदर में भी बहुत कम मिला हाँ पर इस वक्त हमें बनाना ही बनाना बहुत जरूरी था बात प्रूफ करनी बहुत जरूरी थी कि कर सकते हैं इसलिए हम लोगने उस पर किसी ने उफ नी की हैं हमने वो पिक्चर बनाई इ जरूरी थी कि अगर आप एक्टर नहीं थे तो आप क्या बनते हैं हा देखिए जब मैं जब मैं जब मैं छोड़ा था जब को इसकूल बास कर रहा था तो मुझे बहुत शॉप था रिविंग का तो मैं राइसिंग, ड्राइविंग, रैलिज ब्रेसेश में जाने के मेरा ब बॉक्सिंग का बहुत शौक था लेकिन ऑविसली घर वाले मुझे उस तरफ जाने ही नहीं दे रहे थे कहींगी तो फिर डिफिनिटी और मैंने पढ़ाई इतनी कीनी थी और ऑविसली अंदर कहीं एक रुची थी कि मैं कोई महाल में वैसे था और फिल्मे में वो देखा करता था तो एक्टिंग एक्टर बनने की रूची थी अंदर और पर शर्माता था ज्यादा बोलनी पाता था तो मुझे याद है जब मैंने कहा पापा से मैंने यह एक्टिंग करनी है तो बोला ठीक है बंजा बेटा तेरी मर्जी है तुन्हें करना जो करना है और फिर मैंने कर दो काम करना मुश्किल है तो इसलिए फिर में इंगलेंड चला गया था वहाँ जा कि फिर मैं ने बर्मिंगम एक ओल्ल रप थेटर है मैं वहाँ गया और वहाँ जा के मैं एडमिशन ली शर्षी जी शर्षी कुपूर जी ने मेरे को मुझे एडमिशन दिल्वाई उनका ब थेलो किया था मैंने और वहाँ पर फिर में करता गया और वहाँ पर फिर मुझे भी याद है जब मैं महां से निकला तो मेरे को जब सब्सक्राइफिकेट मिला था तो उसके ऑपर मैं दो तीन मांक से डिस्टिंशन से बच गया था और वह ओविसली बिकास लैंगविज का म हमारी एंग्लिश वाली वहाँ पर उससे लिख दिया था स्टेट्मेंट, विकें नेवर बिकाम एन अक्टर, तुमारा चलो, ठीक है सर, मेरा सवाल तो नहीं पर एक फर्माइश है, सर आपके बहुत अच्छे डायलोग्स रहे हैं, बत जनता का सबसे फेवरेट डायलोग है, ये धाई किलो का हाथ, सर एक बार बोल के दिखा दीजिए, सर प्लीज, एक बार ये धाई किलो का हाथ जब उड़ता है ना, तो आदमी उड़ता नहीं, उड़ जाता है एक और ब्रेक और ब्रेक के बाद आपके अदालत में सनीदल पर इजामा और सवालात का एक और दो एक आदमी ने कहा कि आर्मी तो दूर की बात है, सनीदल मेरे सामने आ जाए, मैं दिखा दूँगा बाजों में कितना दम है हम लोग उसे परसनल ना लें तो बहुत अच्छा है, और जगर कोई बात आ गई, किसी ने मिचसे पंगा लेना तो आ जाए वेलकम बैक, आपके अदालत में आज अम्बु कदमा चला रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं सुपरस्टार सनी दियोल से सनी ये इल्जाम पाकिस्तान के लोगों के तरफ से आया है, वो कहते हैं कि हमारी क्या हालत दिखाई है और एक आदमी ने कहा कि आर्मी तो दूर की बात है, सनी देर मेरे सामने आ जाए, मैं दिखा दूँगा बाज़ों में कितना दम है ऐसे और कई स्केटमेंट्स हैं मैं एक आक्टर हूँ जो क्यारेक्टर प्ले करता हूँ ये बनती है फिल्म एज प्रोड्यूसर एज डिरेक्टर और उसे हम लोग उसे परसनल ना लें तो बहुत अच्छा है और जगर कोई बात आ गई किसी ने मिज़से पंगा लेना तो आ जाया एक औरा पाकिस्तानी ने कहा कि इंशालला जब सनी पाकिस्तान आएंगे तो आरमी उनको जवाब देगी वो फिल्में बना सकते हैं असलिफ में कुछ नहीं कर सकते असलियत में मैं soldier नहीं हूँ, मैं actor हूँ, बार बार वही कहता हूँ, मैं character निभाता हूँ, और as a soldier भी, कोई soldier दोसी देश में जाएगा कब और क्यूं, जब कहीं हालात इस तरह से हो, और political issues हो, और कोई भी soldier एक दूसरे के साथ लड़ना नहीं चाहता, लेकिन अपनी देश के लिए उसे करना पड़ता है और कोई किसी को जान नहीं दोना करता है सनी कुछ लोग ऐसे हैं पाकिस्तान में जो आपके एड्मार्स भी है किसी ने लिखा कि सनी देवल को पाकिस्तान बुलाओ दूद की लाइन में लगाओ दो सो रुपे किलो का आटा खरीदवाओ डिर सो रुपे की चीनी खिलाओ पानी बिजली मत दो अपने आप वाफ़त भाग जाएगा देखिए हम लोग अभी इन चीजों के बारे में कह रहे हैं लेकिन मैं आप सबसे यह कहना चाहता हूँ कि वहां के लोग बहुत प्यार करते हैं जब भी मैं जहां भी जाता हूँ उन में कुछ इस तरह की बात नहीं है यह सब एक सियासी चीज़ें होती हैं जिसकी वज़े से प्रॉब्लम्स आती है जनता दोनों तरफ एक ही है यहां से ही गई है हम सब इसी मिटी के हैं और सब एक ही है और यह जो लड़ाई बगरा होती है यह होनी नहीं चाहिए क्योंगी हर आदमी जो लड़ रहा है वो किसी का बेटा है हस्बन है, बहने हैं जो भी है, उसके पूरा परिवार उसका है वो कोई नहीं चाहता है कवो से खो दे और ना इदर का चाहता ना उदर का चाहता है तो मैं तो हमेशा यही कहूंगा कि सुला हो जाए चारो तरफ बिकाज जिन्दगी में हम लोग हमें pro मिली गई है वो जीने के लिए है लडने के लिए नहीं कि अब शनीर आप कहरें कि ये सारी बात हैं सियासी हैं सियासित मैं तो आप भी बीड़र धायों कंट सॉब esper याइभट ये जातें के जी रिकार्ड शाव्क में एक भी सवालने में पूछआ है साड़े तीन साल में सिरफ 19 बार गए, 2021 के विंटर सेशन में बिलकुल नहीं गए, 2022 के विंटर सेशन में नहीं गए, 2023 के मौनून सेशन में नहीं गए, zero attendance मेरी attendance वाकिवे में बहुत लोग है और मैं यह नहीं कहता को ज़िए बात अच्छी बात है लेकिन जब मैं पॉलिटिक्स में आया और जब देखा और मुझे लगा कि मैं ये मेरी दुनिया नहीं है पर मैंने अपने कॉंस्टिट्टिट्टिंसी के लिए जो भी काम जितने भी थे मैं सब करता जा रहा हूं और करता रहूंगा उसके लिए मैं वहां जाओं या ना जाओं उससे मैं नहीं मानता बिकॉस मुश्किल होती है दिक्कत आती है मुझे सेक्यूरिटी होती है और उस वकोविड आया फिर बाद में दूसरे इशूज आए तो एस बिइंग अन अक्टर कहीं जाना हमेशे चारज़ भीड लग जाती है और वहां जाके फिर और यह हमारी एक शॉट कमिंग है और बिकॉस मैं अक्टर हूं तो अविसली उगलें तो एक सेकिन में उड़ जाती है लेकिन मैं उनमें से नहीं हूं जो मैं करता हूं स्के बारे मैं चंग्चा करूं यह करूं क्योंकि मेरा फिर्ज है करना इसले मैं करता जा रह रहूंगा हां एस पॉलिटिक्स आउविसलि यह एक प्रॉफेशन है जहां मैं एक फिट नहीं हूं पर तब दोजार चॉबीस में चुनाव है, लड़ेंगे या नहीं? मैं तो नहीं लड़ना चाहूंगा जो काम कर रहा हूं मोदी जी लड़ाएंगे आपको मैं को लगता है मोदी जी भी समझते हैं कि यह जो लड़का सनी है यह देश की सेवा as an actor बहुत कर रहा है तो यह वहाँ ठीक है जनता भी वही चाहती है जनता भी वही चाहती है कि महांने अच्छा सिनमा दूँ अच्छी फिल्मे दूँ जहां जो मेरा जिसकी मेरी एक्सपर्टीज है और मैं विटेभी यूथ हैं सबको मैं सेसे फिलम है दू तो देगे मोटिवेटेड और यूद पॉजिटिव जो सब्सक्राइब करो जो एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव और करें दूम्हें पॉजिटिव लेकिन विनोत खन्दा भी पंजाब से मेंबर आ पार्लिमेंट थे वो मंत्री भी रहे, उन्होंने बहुत काम किया, उन्होंनों तो कभी ऐसी शिकायते नहीं की? देखे, हर आदमी अलग होता है, उन्होंने तो वो रूट ले ही लिया था, वो पॉलिटिक्स में ही थे, वो ही करना चाह रहे थे, मेरा मेरा रुख नहीं था कभी भी, बट मुझे कहा गया था आने को तो मैंने कहा चलो एक दफ़ा, देखें तो सही पापा भी आकर गई है, पापा नहीं कहा बेटा, देखें नहीं हो पाएगा, मैंने अद्दा दिकी गल है, फिर जब आया तो मुझे समय में आया है, वाके में ये उनके लिए है, जो पॉलिटिक्स में अपने आपको अंदर डाल सकते हैं, और उसे ही अपना प्रफेशन लेके आगे ले जा सकते है और मुझे सूट नहीं की, मुझे नहीं लगता कि मैं आल बी अबल टू बी, जैसे मैं अन आक्टर हूँ, मैं पहले डिरेक्टर भी बना, प्रोडूसर भी बना, लेकिन मैंने सब कुछ छोड़ दिया, क्योंकि एक हैनूनी भी ए गूर आक्टर, ये आपको तो प्रोडूस नहीं बनना चाहिए था, क्योंकि प्रोडूसर बनके जो लोन लिया, उसके बतले आफिस निलाब होने की बारी आगई, देखिए मोटो होता ही है, बिजनस में होता तो नहीं है, लेकिन जब बिजनस में शॉट कमिंग हो जाती है, आप पिक्चरे बना रहे हो, बना रहे हो और रेकावरी नहीं होती, तो फिर ऑविसली अपने अपनी प्रॉपटी दी होती है, तो प्रॉब्लम आती हैं, तो मुझे भी बहुत प्रॉब्लम आई होई है, तो ये सब चीज़े चल रहे हैं, लेकिन अक्तर जब भी हम लोग कुछ भी बनाते हैं, हमारे पस प्रॉपर्टी गिर्वी रेखी थी नहीं दे पाए बैंक ने नोटिस अख़बार में चाप दिया लेकिन चौवीस घंटे में नोटिस वापिस कैसे हो गया कहीं टेक्निकल प्रॉब्लम थी नहीं जनियून प्रॉब्लम बिकॉज उन्होंने मैंने लेटर्स भी भेजेते हैं को जाने से पहले मैं गदर की ये प्रॉमोशन कर रहा था सत्रह और अठ्रह और अठ्रह और उन्हीं सारी को दो दफा भेजेते हैं कि मा आ के चौवीस पच्चीस का के सब स्ट आट करूँगा लेकिन उन्होंने पता नहीं पता नहीं क्या बदमाशियां तो लोग करते ही र आट कर दो अपने जयगे को ज़रूर अपनी पापकी बनाई जयगे वसे बापस जरूर रखना चाहूं आपने पास क्यों नहीं लेकिन आप फिल्म प्रद्ध्रीस नहीं करेंगे फिल्म कभी प्रद्ध्रिस भिकूज मुझे क्यों कि मै मैं उसके लाय की नहीं हूंग्य और मैं तो बस हम क्रेटिव लोगों काम है चीजे करना और बिजनस को कैसे संभाना हम नहीं कर पाते इसी वजा से मेर इतने करजे हुए नहीं तो फिर क्यों होते जिए मेर पास अकल हो दी और इसलिए फिर मैंने डिसाइड किया अक्टिंग एसक्रनिया नो प्रदक्शन नो अवास होगेता है ना धिक यह साथ कुला नौिक अवार्ट अंटनेस अरंट इसनppo उंठी मनिते इन Bryce ठाजल नहीं मिला आपको कभी अवार्ट ङुए नहीं मिला नहीं मुझे आवार्ट मिले हैं हाँ मुझे मुझे मिले थे मेरी फिल्म में इनिशली जब मैंने घायल के लिए मुझे मिला था दामनी के लिए मिला था मुझे और उसके बाद नहीं मिले और जब वो दो मिले मुझे समझ में नहीं क्यों मिले और फिर मुझे अच्छा लगने लग गया तो मना भी अगली बार मेरी घाता का ये इसमें भी उचे मिलेगा लेकि फिर मिलने बंद होगे ये सवाल इसली बुटते है क्योंकि जब अवार्ड के फंक्शन होते हैं उसमें आप स्चेज पर डांस करते हुए नजर नहीं आते लुटते हैं एक विञिव अपर डांस कि और इसी हैं नहीं और उसको नहीं है क्या विव कुछ भी मिल सकता है तो वो उसका स्वाद नहीं है किसे ने कैसे करके ले लिया पिर बोली कर देखा मुझे मिल गया और उसको खुद को पता कैसे मिला not because of your job but then लोग खुश हो जाते हैं तो फिर सबसे बड़ा अवार्ड तो आपको जो जनता का प्यार देती है यही तो है इस सब बढ़कर अगर को है इसलिए इसलिए जब भी फिल्म करता हूं तो मैं हमेशा वही बिकास मैं भी खुश जनता ही हूं जब मैं फिक्से देखता हूं तो मैं उसमें खो जाना चाहता हूं तो इसलिए मैं चाहता हूं कि फिल्में भी वैसे ही हूं जहा हम लोग जाएं दो घंटे के लिए खो जाएं हमें रियालिटी नहीं चाहिए उदर विक्षस Рेालिटी तो हमारी तरफ है और बहुत सिर्वदर देती है हमाँ अपने अपको खोने के लिए जाते हैं एंज़ॉइ करने के लिए जाते हैं 2-3 घंटों के लिए तो Sinema में हमेशा वही समझत हूँ पर हम बात करते है rozlex athletes की दो मैंने फिल्म क्रिटिक्स के लिए नी बनाई, बनाई मैंने जन्ता के लिए बनाई गैं क्रिटिक्स को जो जो भोलना भोलता है हमें उसे क्या लिन देना कुछ वो कभी स्टमी केसे पfon पिकच्चर की तरह देखते नहीं है जैसे आप किस के पास भी चलो, जो सला लेने, तो उसको बताए मेरे कु सला दे नहीं है मेरे कु से को बताना जया है तो होता ही जब सबस For dollar सनी जैसे आप कहते है कि आपकी फिल्लू में लोग खो जाएं मैं कूँढ आपके अदालत में जैसे जवाब दिये उसमें भी लोग हो गए हम एक ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बास सुनेंगे आपके अधालत में आज की जज रुचिका मेắtा का फैसला आज के मुकादम वेल्कम बैक आपके अदालत में आपशन में मुकदमा चलाया सनी देवल पर उन से पूछा उनके फिल्म गदर के बारे में उनके परिवार के बारे में उनके लाइफ के बारे में उनके गुसे के बारे में और उनकी गहर जिम्बेदारियों के बारे में अब वक्त आपके आपके ओपर जो सबसे पहले आरोप लगा था कि आप आरोगंट हैं, वो तो आपने सवाल जवाब होने से पहले ही उसको आपने, आपने सबसे ही जवाब हैं आपने सबसे आपने सब को कोई सवाल नहीं पाएंग के आपने सबसे आरोप था, जदूसरा आरोप था, यॉर अगल दिखते हैं और हमेशा दिखते रहेंगे, वो आरोब भी कहीं से आपके ओपर लाजिम नहीं होता क्यूंकि मैंने जो देखा, जो सीम्स दिखाए, जो मुवी देखी, आपका गुसा काम और जोश जादा है, तो वो जोश है आपका जायर बेशिक वो रोमांस में हो या आपके वो प्यार भी आप जोश से करते हैं और तीसरा था अंग्रेटफूल, ये इंडस्ट्री तो कभी किसी की ग्रेटफूल नहीं रहेगी, जिसकी हिट होई फिल्म वोही ग्रेटफूल है आज, मेबी दा इंडस्ट्री देंट गिव यू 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 दू पर ये जो आपकी ग गदर मचा दिया, उसने सब के मूँ बंद कर दिया, ये अदालत आपको बाहिजद बरी करती है, इस उम्रीद के साथ, इस यकीन के साथ, इस संदी देवन इसी तरह से हिट फिल्में देते रहेंगे, अपनी एक्टिंग से लूग का दिल जीतते रहेंगे, और नई वीडियो पर पहुंचेंगे, आज का मुकदमा यहीं खत्त करते हैं, अगले हफ्ते आफ्से मुलाकात होगी, एक नई शक्सित के साथ, तब सके लिए